Hey guys welcome back to my YouTube channel this is Sam Walker and आज के इस video के अंदर अपन बात करने वाले हैं Project Madras के बारे में। तो भाई हुआ कुछ ऐसे है कि एक दो वीक से बहुत सारी ऐसी कमेंट्स आ रही थी जो मुझे बोल रही थी कि भाई Project Madras देखो, उसका गेम प्ले आया है, फलाना दिमका। तो पहले तो मैं इन कमेंट्स को इग्नोर करता गया कि मैंने सोचा कि कोई ऐसे कोई गेम वेम आ रहा होगा। फिर मैंने एक दिन देखा कि ठीक है, एक बार चेक कर लेते हैं कि जो Project Madras है वो क्या चीज़ है। तो मैंने यूट्यूब के ऊपर सर्च किया एंड जैसे मैंने यूट्यूब के ऊपर सर्च किया तो मुझे एक गेम प्ले देखने को मिला जो कि सात आठ मिनट का था। एंड भाई ऑनेस्टली बता रहा हूँ, मैंने इस गेम प्ले को पूरा देखा, मतलब ये जितना बड़ा था ना उतना का उतना पूरा देखा। एंड पूरा देखने के बाद मैं अपने ओपिनियंस देने वाला हूँ इस video के अंदर, तो प्लीज video को पूरी देखना, एक भी पार्ट मिस मत कर देना। तो चलो सबसे पहले तो अपन जान लेते हैं कि जो Project Madras है ना वो एक्चुअल में क्या चीज है। तो यार जो Project Madras है ना वो एक सेमी open-world game है जो कि एक इंडी स्टूडियो द्वारा डेवलप किया जा रहा है। इस गेम की जो सेटिंग है ना वो मद्रास के अंदर होने वाली है, which is also known as Chennai. इसी के साथ यार ये जो गेम है ना वो अनरियल इंजन फाइव के अंदर डेवलप किया जा रहा है। तो अब आपको आइडिया हो गया होगा कि जो Project Madras है ना वो एक्चुअल में क्या होने वाला है। तो चलो अब बात करते हैं मेरे इनिशियल ओपिनियंस के बारे में। तो यार जैसे ही मैंने इस गेम का गेम प्ले देखा ना पहली बार, तो I was literally shocked, क्योंकि इस गेम के जो कलर टोन्स थे ना भाई वो बहुत ही ज्यादा फोटो रियलिस्टिक थे। कलर टोन से मेरा मतलब यह है कि गेम का जो ओवरऑल एनवायरनमेंट था ना उसके जो कलर्स थे ना वो बहुत ही ज्यादा क्लोज टू रियलिटी थे। एंड यही चीज आप भी नोटिस करोगे जब आप इस गेम का गेम प्ले देखोगे पहली बार। कलर टोन के बाद जो मैंने चीज नोटिस की वो ये थी कि इसके जो गेम प्ले एनिमेशंस थे ना वो बहुत ही बढ़िया थे। अब I know यार ये एक डेमो प्रोजेक्ट है तो अपन ज्यादा कुछ नहीं बोल सकते, बट इसके जो एनिमेशंस थे ना वो मुझे बहुत ही बढ़िया लगे। अब मैंने बढ़िया लगे तो ये मत सोचना कि हाई क्वालिटी के थे, मेरा मतलब ये है कि और indian games आ रहे हैं ना उनसे तो बहुत ही ज्यादा बढ़िया थे इस गेम के जो गेम प्ले एनिमेशन है ना वो। एंड मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि यार आपने देखा होगा कि जो मुंबई गलीज का गेम प्ले था ना उसके भी जो एनिमेशन थे ना वो इतने खास नहीं थे, उनके अंदर जर्क देखने को मिल रहा था। लेकिन ये जो गेम था ना इसके जो गेम प्ले एनिमेशन थे ना वो बहुत ही ज़्यादा स्मूथ एंड रिस्पॉन्सिव लग रहे थे। एंड जहाँ तक मुझे लगता है कि आने वाले टाइम के अंदर मुंबई गलीज के एनिमेशन वगैरह ये भी इंप्रूव हो जाएंगे, क्योंकि यार वो भी अभी एक बीटा गेम है तो उसके बारे में भी अपन ज़्यादा बात नहीं कर सकते। बाकी यार जो Project Madras है ना उसके बारे में मुझे एक और चीज़ बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगी, एंड वो ये थी कि इस गेम के अंदर आपको फिजिक्स सिमुलेटेड ऑब्जेक्ट्स देखने को मिलेंगे। लाइक आपने भी देखा होगा कि अपना जो मेन कैरेक्टर है ना वो कई जगह पे कई ऑब्जेक्ट से इंटरेक्ट कर रहा है, जो कि यार सच में एक बहुत ही बढ़िया चीज़ है। हमेशा फिजिकली सिमुलेटेड ऑब्जेक्ट्स ही डालने चाहिए गेम के अंदर। बाकी यार इस गेम के अंदर मेटा ह्यूमन क्रिएटर का भी यूज लिया गया है। मेटा ह्यूमन क्रिएटर वो टूल है जिसकी मदद से आप अपने खुद के एनपीसीज या कैरेक्टर्स है ना वो डिजाइन कर सकते हो। प्लस इसके द्वारा डिजाइन किए गए जो एनपीसीज वगैरह ये होते हैं ना वो बहुत ही ज्यादा परफॉर्मेंस ऑप्टिमाइज्ड होते हैं। मतलब कि अगर आप मेटा ह्यूमन से जो एनपीसीज वगैरह ये क्रिएट करके डालते हो ना गेम के अंदर, तो आपके गेम की जो परफॉर्मेंस है ना वो ठीक ठाक रहेगी, मतलब आपको ज़्यादा सीपीयू या जीपीयू रिसोर्सेज की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो यार ये भी एक बहुत ही बढ़िया चीज़ मैंने इस गेम के अंदर देखी। इस चीज़ का यूज शायद मुझे लगता है कि मुंबई गलीज के अंदर भी लिया गया है। बाकी यार इस गेम के अंदर आपको ड्राइविंग एंड राइडिंग भी देखने को मिलने वाली है। लाइक जो गेम डेवलपर्स है ना उन्होंने डेमो के अंदर रिक्शा चला के दिखाया है। बाकी इस गेम के अंदर आपको डे नाइट साइकिल भी देखने को मिलेगा, जो कि कॉमन सी चीज़ है, आजकल हर गेम के अंदर देखने को मिलती है। तो यार ये कुछ छोटी मोटी चीजें थी जो मैंने इस गेम के अंदर नोटिस की। बाकी गेम डेवलपर्स ने खुद से भी बताया कि ये ये चीजें होने वाली है। तो चलो अब बात करते हैं मेरे ओपिनियंस के बारे में। तो यार देखो बात कुछ ऐसी है कि ठीक है, मैं मानता हूँ कि उन लोगों ने गेम प्ले बना के पोस्ट किया, बट मुझे बहुत ही कम चांस लग रहे हैं कि ये गेम एक्चुअल में कभी आएगा, एंड कभी आएगा भी ना तो ये गेम कभी भी आपको कंप्लीट देखने को नहीं मिलेगा। अब ऐसा क्यों होने वाला है वो तो मैं आपको बताऊंगा नहीं, बट मेरी गट फीलिंग यही बोल रही है कि ये गेम कभी भी एक्चुअल में रिलीज नहीं होगा, एंड ये चीज तुम लिख के ले लो। एंड मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि यार ये जो आपने गेम प्ले देखा है ना वो एक डेमो प्रोजेक्ट है, ये एक रियल गेम नहीं है। अगर आपको थोड़ा बहुत गेम डेवलपमेंट का नॉलेज वगैरह ये होगा ना तो आप भी ऐसा कुछ बना सकते हो अनरियल इंजन के अंदर। तो मेरा कहने का मतलब यह है कि ये जो गेम प्ले आपने देखा ना Project Madras का, वो एक डेमो प्रोजेक्ट का गेम प्ले है। एक्चुअल में उन्होंने डेवलपर्स ने इतना ज़्यादा कुछ नहीं किया। हाँ मैं जानता हूँ कि जो डेमो प्रोजेक्ट है ना उनको बनाने में भी बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगती है, लेकिन एक पूरा गेम बनाने में जितनी मेहनत लगती है ना उसके कंपैरिजन में ये कुछ भी नहीं है। तो अभी के लिए तो मैं यही बोलूँगा कि ये जो डेमो था ना वो बहुत ही बढ़िया था। इसके जो कलर वगैरह ये है ना वो भी बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट थे, एनिमेशंस भी बढ़िया थे, कट सीन का जो कॉन्सेप्ट था ना वो भी बहुत ही ज़्यादा बढ़िया था। तो इसके लिए तो मैं जो गेम डेवलपर्स है ना भाई उनको रियली अप्रिशिएट करता हूँ। बट यार मेरी गेम डेवलपर्स से ये रिक्वेस्ट है कि ठीक है आपने बहुत ही बढ़िया डेमो बनाया, आपने बहुत कुछ किया, मतलब बहुत मेहनत की है आपने, तो मैं ये चाहूँगा कि आप इस गेम को एक्चुअल में रिलीज़ करो। यह नहीं कि आप डेमो बना के डाल दिए एंड इस गेम का कोई फ्यूचर ही नहीं है। अगर आपको फंडिंग नहीं मिल रही तो कोई बात नहीं है, आप एक छोटा सा ओपन वर्ल्ड बना दो, उसके अंदर कारे वारे डाल दो, बस कुछ ऐसा कुछ ही बना दो, हम तो वो खेल के भी खुश हो जाएंगे। बस रिक्वेस्ट इतनी सी है कि आप जो कुछ भी बनाओ उसके अंदर थोड़ी बहुत परफेक्शन होनी चाहिए। अब देखो यार इतना तो मैं भी समझदार हूँ कि एक छोटा स्टूडियो बड़े स्टूडियो की तरह काम नहीं कर सकता, लेकिन जो काम किया है उसको तो परफेक्ट कर सकता है या उसको तो पॉलिश कर सकता है ना। एंड ऐसा करना जरूरी भी है क्योंकि यार एक Indie गेम की रेपुटेशन बनती है उसके बैलेंस से, लाइक ग्राफिक्स एंड ऑप्टिमाइजेशन के बीच में बैलेंस होना चाहिए, गेम प्ले एंड स्टोरी के बीच में भी बैलेंस होना चाहिए। तो जो Indie games है ना उनके अंदर बैलेंस बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। ठीक है अगर आप एक चीज़ पे फोकस करना चाहते हो तो कर लो, लेकिन वो गेम फिर सक्सेस नहीं होगा। एंड इस चीज़ के एग्जाम्पल्स भी आप देख चुके हो पास्ट के अंदर, बहुत सारे ऐसे गेम आए थे उनकी ग्राफिक्स बहुत ही ज़्यादा तगड़ी थी, लेकिन जो गेम प्ले था ना भाई वो इतना घटिया था कि एक इंडी गेम डेवलपर को भी शर्म आ जाए ये बोलते हुए कि ये गेम मैंने बनाया है। तो ओवरऑल मैं तो यही बोलना चाहूँगा कि जो Project Madras है ना वो मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आया, लेकिन मैं उम्मीद कुछ भी नहीं कर रहा इस प्रोजेक्ट से, क्योंकि मुझे पता है कि जितने भी इंडियन प्रोजेक्ट से मैंने उम्मीद की है ना वो सारे के सारे फुस पटाखा निकले हैं। बस एक मुंबई गलीज गेम है जिससे थोड़ी बहुत मुझे उम्मीद है। बाकी अगर ये गेम भी सक्सेस हो जाता है ना तो भाई सच बता रहा हूँ, इंडियन गेमिंग कम्युनिटी है ना उसके अंदर एक रिवोल्यूशन सा हो जाएगा और भी बहुत सारे गेम डेवलपर्स आएंगे, बहुत ही अच्छे अच्छे गेम्स बनाएंगे, तो बहुत कुछ बदल जाएगा अगर ये दो गेम सक्सेस हो जाते हैं तो। बाकी फ्यूचर के अंदर देखते हैं क्या कुछ होता है। तो चलो यार आज के लिए इतना ही। I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में गाइस, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।